Hello friends, welcome to my channel. आज आप क्या बना रहे हो खाने में? खाना तो बनाना है ही, हमें रोज़ खाना खाना होता है, उसके लिए बनाना होता है। कभी कभी क्या होता है, बहुत ज़्यादा करने का मूड नहीं होता या फिर टाइम नहीं होता है खाना बनाने का, तो ऐसे सिचुएशन में हमें चाहिए होता है झटपट वाली रेसिपी। तो सेम इसी सिचुएशन में मैं आज बना रही हूँ आलू दही की सब्ज़ी, जिसका टेस्ट तो बहुत लाजवाब होता है और इसे बनाने में दो मिनट लगते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है। तो फ्रेंड्स चलिए हम बनाते हैं आलू दही, जो बहुत tasty होता है और बहुत ही सिंपल है। तो आलू दही बनाने के लिए हमने फटाफट से पैन चढ़ा लिया गैस पे। इसमें दो बड़े चम्मच हम कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। ऑयल को गर्म कर लेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। यहाँ पे ऑयल गर्म हो गया है, अब मैं डाल दूँगी इसमें जीरा। ये मैंने आधा चम्मच जीरा लिया है। जीरा के साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे अदरक। अदरक हमने एक चम्मच लिया है, मतलब एक इंच अदरक, उसे किस दिया है मैंने, ग्रेट कर लिया है। यहाँ पे आप सावधानी से करेंगे, अदरक डालने के बाद छींटे लग सकते हैं आपको। ये देखिए अदरक जीरा चला लेंगे हम इसे। अब मैं इसमें मिला दे रही हूँ दो छोटे तेज़ पत्ते और दो लाल मिर्च, इसमें बीज निकला हुआ है, दो हरे मिर्च छोटे बारीक कटे हुए। बस इसे मिला लेंगे हम। मिर्च की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं लेना है तो। अब मैं इसमें मिला लूँगी आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। मिला लेंगे मसाले को हम। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम एकदम कम कर देंगे ताकि मसाला हमारा जले ना। अब हम मिला देंगे इसमें उबला हुआ आलू। ये देखिए चार उबला हुआ आलू है जिसे मैंने छोटे शेप में काट लिया है। आप आलू को ऐसे भी तोड़ सकते हैं। आलू को भून लेंगे हम मसालों में अच्छे से मिला के। ये देखिए इस तरह से। बस थोड़ी देर तक हमें आलू को भूनना है, लगभग आधा मिनट। ये इस तरह से मसाले सारे अच्छे से आलू में मिल जाए। तो यहाँ पे हम देख लेंगे आलू अच्छे से भून गया है मसालों के साथ। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ आपको, आलू हमारा अच्छे से भुन गया है। मैं थोड़ा सा यहाँ पे मिला लूँगी पानी ताकि हमारी सब्ज़ी का टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाए और मसाले अच्छे से पक जाएं। थोड़ा सा पानी मिला लेना है हमें यहाँ पे। गैस हम यहाँ पे एकदम कम कर देंगे और पानी के साथ थोड़ा सा पका लेंगे हम आलू को। ये देख सकते हैं आप इस तरह से।
जब बॉयल आने लगे सब्ज़ी में तो हम यहाँ पे मिलाएँगे दही। यहाँ पे मैंने घर का दही लिया हुआ एकदम ताज़ा है। ये ज़्यादा खट्टा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम दही मिलाएँगे सब्ज़ी में। एकदम से एक साथ पूरा दही नहीं मिला लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम डालते जाएँगे और सब्ज़ी को चलाते जाएँगे। ये देखिए, इस तरह से हम सब्ज़ी को चलाते जाएँगे और दही डालते जाएँगे। तो यहाँ पे मैंने पूरा दही डाल दिया है सब्ज़ी में। अब मैं गैस का फ्लेम तेज़ कर दूँगी और लगातार चलाते हुए इसे खोलने तक पकाऊँगी। तो सब्ज़ी को हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। हमें अभी छोड़ना नहीं है सब्ज़ी को, लगातार चलाते रहना है जब तक ये उबलने न लगे और गैस का फ्लेम तेज़ कर लेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए हमारा सब्ज़ी अब उबलने लगा है। ये देखिए बॉयल आ गया है इसमें। अब हम यहाँ पे मिला लेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हमें बाद में डालना है, पहले से नमक नहीं डालना है। यहाँ पे हम नमक मिला लेंगे और अब इसे थोड़ी देर हम ढक के पका लेंगे। लगभग आधे मिनट के बाद आप ढक्कन हटा के देख सकते हैं सब्ज़ी आपका बिल्कुल तैयार है। ये देखिए अच्छे से बॉयल हो रहा है। तो हमारा सब्ज़ी अब बिल्कुल बनके तैयार है। आप इसमें डालेंगे लास्ट में आधा चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। ये हम सब्ज़ी को बिल्कुल पकने के बाद डालेंगे। गैस का बंद कर देंगे हम। मतलब हमारा सब्ज़ी एकदम रेडी है। आप ग्रेवी की थिकनेस अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पतला चाहिए तो पतला कर सकते हैं, गाढ़ी चाहिए तो थोड़ा गाढ़ी कर सकते हैं। जब सब्ज़ी हमारी बन गई है तब हम यहाँ पे हम दो चुटकी डाल देंगे इसमें गरम मसाला पाउडर थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। ये देखिए, मिला लेंगे हम गरम मसाले को। तो अब आपकी सब्ज़ी बन के बिल्कुल रेडी है। आप इसे सर्व करिए मनपसंद पूड़ी पराठे या रोटी के साथ, बहुत ही लाजवाब होता है ये। तो सब्ज़ी यहाँ पे बन के रेडी होने के बाद मैंने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। अब मैं इसे करने जा रही हूँ सर्व। आप भी जब भी आपका मन हो कुछ हल्का इजी सा, जल्दी सा बनाना, जिसके साथ टाइम बिल्कुल ना लगे और खाने में भी बहुत tasty हो तो ये आलू दही की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें। आपको बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।